यू, what's up guys, कैसे आपसो भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो guys, आज हम लोग के लिए जा रहे हैं, house flipper, all right guys, welcome to my new house, खैर, अभी मैं सोकर उठ चुका हूँ, यह वाली window बंद कर देते हैं, और मेरे घर के बाहर बहुत जादा बर्फ पड़ रखी है, और अभी दिन के टाइम पे भी snow falling चल रही है, wow, खैर, अभी यार, bed ठीक कर देते हैं, यह वाला जो house आप देख पा रहे हो ना, यह house मैंने recently खरीता है, और यह सची में बहुत जादा बड़ा है, और बहुत जादा गंदा भी है, वैसे भी यार, अपसे मेरा personal house है, और मैं इसको बेच के बिल्कुल भी profit नहीं कमाना चाहता, खैर, हर एक रूम में बहुत जादा गंदगी मची भी है, तो मेरे पे चब extra time होगा, मैं की साथ सवाई तवी करने वाला हूँ, फिलाल अभी जल्दी से चलते हैं नीचे, क्योंकि अपना office भी मैंने इसी घर में shift कर लिया, यह पड़ा हमारा laptop, वैसे at least मुझे यहां के थोड़ी बहुत सवाई तो कर दीनी चाहिए, entrance वाला area इतना जादा गंदा हो रख है, मैं सो साने घर के बहुत सारे option है, एक है camping बंगलो है, बट यह बहुत चोटा है, एक है burn house है, घर जल चुका है, बट नहीं यार, इतना चोटा घर नहीं चाहिए, कुछ थोड़ा बहुत तो बड़ा बनावा, at least एक दो फ्लोर का तो वह होना चाहिए, इन सब के prices कहा है, पहले price द होला जाता है, house नहीं, बाकी एक घर है बीच पे, है तो छोटा ही, लेकिन इसका price सिर्फ उसे location के विज़ए से 90,000 डॉलर का है, एक है hacker loft है नहीं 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 भाई, वहाँ नहीं जाना है, तो कुछ यहां पर कोई भी house समझ नहीं आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि एक खुला यह मिला है में $253,721 का, जो कि काफी जादा महंगा है, बठा, वर्थ इत है भाई यह, तो अभी मैं इसको खरीदने वाला हूँ, और देखते है कि आखिरकार हम लोग इसे renovate करके, कितने का बेच पाएंगे, alright guys, तो अभी हम लोगों ने जो घर खरीदा था, मैं वहाँ प मकडी के कितने बुरे-बुरे जाले लगे हैं यहां पर, बातरूम का भी बहुत बुरा नास पेटा हुआ है, और वह सब चोड़ो, यहां पर टॉलेट सीट, रेडियेटर वगरा, रेडियेटर चोड़ो, यहां पर नहाने के लिए नल भी नही लगी है, बस पाइपे लट करी हैं, यार यह तो बहुत जादा बुरा आल है, यह बस बाहर सही देखने में अच्छा लग रहा था, और सरफ में यह क्या है, वेट, अच्छा यहां पर कर्टेंस लगा रखे थे, इस कर्टेंस को भी हटा आता हूँ, कैर, ओतरी, गर के पीछे ग्रेवयार, यह तो और क्या है, यहां पर ऊपर वाला बातरूम फिर भी ठीक है, यहां पर अट लीस्ट टो लगी भी है, यह वाला में गेट, ओ तेरी, यह क्या है, हेलो, इतने सारे कोक्रोचेस यहां पर क्यों आ रखे हैं, कहीं इसके इंदर किसी की बॉड़ी तो नहीं है, विट, यहां यह सची में गलत घर ले लिया, मैंने नुकसान में जाने वाला हूँ, मैं बहुत जादा, क्योंकि इतना पेंट मुझे करना होगा, मैं ठक जाओंगा बाई, पेंट करकर क्या सही बता रहा हूँ, यह वाला रूम फिर भी ठीक है, बस कीचर वीचर पता नहीं कहां से आ रहा है उपर क्या है, कुछ समान ममान है, क्योंकि अगर कोई पुराना समान मिल जाता है, तो मैं उसे से केंट बेच सकता हूँ, और वेट, मुझे लगा जैसे इदर कोई क्याट या कोई डोग मरा हूँ है, वाई, सची में बड़ी अजीब सी फील आ रही है इस घर में आने के बा इस एकजामपल यह सोफा 322 डॉलर का बिक जाएगा, यह डबे तो कैर मैं बस रिमूब कर सकता हूँ, बिक हैंगे नहीं हटा देते हैं सारे के पुराना टीवी है, 28 डॉलर मिल जाएंगे, इसके टेबल के 5 डॉलर मिल गए, और यह एक इसको लिए रहें देते हैं, नहीं गंदी वाइब दे रहें चले हैं से, घोस्ट मास्क पता नहीं कोन लटकाता है घर में, यह सब हटा दिया, और यहां पर यह बिकी का क्या, 1 डॉलर का बिक रहा है, नहीं फ्री में ही ले जाओ ना तुम, एक डॉलर में बिक रहा है, सारा इतना महंगा महंगा समान जो यहा इसे कर देते हैं, जितना पुराना सवान है ना, सारा बेच डालूँगा, मैं यहां पर यह उटाओ, यह उटाओ वाई, यह को साफ नहीं करना बेच हूँगा, अंदर वाले रूम में क्या था, इसको भी बेच बेच दो, यह तो, यह को को करोच भी बेच दो, तुम्हारी समान लेकर गया वाइस है पैंसिल रबड कुछ नहीं छोड़ा चपल तक नहीं मिलिया मुझे इस घर में पुरा नहीं ठीक है शायद से भी मैंने पूरे घर को अच्छे से एक्स्प्लोर कर लिया है बट वेट यहां पर नीचे एक रूम और जा रहा था इसको भी उठा लेता हूं यहां से यह तो मैंने देखा ही नहीं इस खर में एक सीक्रेट बेसमेंट बनी वी है नाइस यह सची में नहीं नोटिस हुई और यहां पर भी बहुत सारा समान है यह स कुछ भी ऐसा खास मुझे नहीं दिख रहा है कुडा करकट पड़ा था बेच देते हैं तो घर की सफाई अभी अच्छे से हो चुकी है कुडा करकट जितना पड़ा था सारा मैंने अटा दिया है अब एक काम करते हैं यह ब्रश निकालते हैं और जितना भी यह सारे मकडी क जा ले ना यह मुझे साफ करने चल भाई तू भी हट तू भी हट अंदर वाले रूम से करते हैं और पहले घर से यह हटा देते हैं फिर पेंटिंग स्टार्ट करेंगे तो ग्राउंड फ्लोर मैंने पूरा का पूरा साफ कर दिया है स्पाईडर के जाले हटा दिये और शाय यह तो इसे साफ कर सकता हूं बड़ी फ्लोर मतलब पुराना साय तो अच्छी फीन लिए गी नहीं फ्लोर लगाना पड़ेगा वागे बहुत सारे कोक्रोच है को क्या स्प्रे डालना पड़ेगा ओवेट इसे वैक्यूम क्लीनर से इस मश्यम मतलब खाली कच्रे के अंदर क्या आता हूं भी ओके आजाओ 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 कोई बचके नहीं जाना चाहिए यहां से तो चलो भाई फाइनली यहां पर जितने कोक्रोच थे सारे के सारे मैंने वैक्यूम क्लीनर के तुरू एक जगा पर कर लिया है यह थोड़े बहुत दिवार में चिपके हुए और इतर नं तो पुरा को पुरा रूम मैंने चमका दिया है यहां पर वॉल काफी ज्यादा गंदी हो रहते है क्या मैं इसे साफ कर सकता हूं नहीं बाई यह इस वोल पर पेंट करना होगा जमीन पर जो थोड़ी बहुत गंदी है वह साफ कर देते हैं वह चलेगी जैसे यहां इसको साफ कर देते हैं आगे भी इस रूम में थोड़ी बहुता है तो अभी मैंने पूरे के पूरे घर की अच्छे से सफाई कर दिया शायद अभी मुझे यहां पर पेंटिंग स्टार्ट करनी चाहिए मैं कलर डिसाइड कर लेता हूं हर एक रूम का तो कर डिफरेंट ही होन पर लगाओ बट मैंसे नायट वुड लग लाथे यहां लगाते हैं यहां पर चलते शॉड पेशल पे देखनेए और दीक ने आखिर कैसे किसे ऑप्शन यहां पर वुड है बत धी तो 26 15 ado एकले से बहुत प्यारा लगने वाल यार यह देखो पहली गया लुक होगी घर गर में लाइटे ही नहीं है इसलिए उत्ता पता नहीं चल रहा बट जैसी में इसमें लाइटे भी लगा दो ना तब मज़ा आने वाला भाई इस घर में मस्त फील आईगी और यहां से लेकर मैं इसको यहां तक भी कवर करता हूँ तो यह काफी साही लगेगा बट यहां पर जो गंदगे ना लगे हाथ मुझे यह भी साफ करनी चाहिए यार वरना अजीब सा लग रहा है अपना फ्लोर वैसे देखो कितना ज्यादा अच्छा लगने लग जटके से लीविंग होल तो हो गया भी फटा-फट से चलके से पीछे वाले रूम में भी लगाते हैं क्योंक तो जहां तक मुझे आ रहा है मुझे यह ही एक सेरमिक टाइल सोड़ी सी अच्छी लग रही है अब बाकि लगा के देखने के बाद पता चलेगा कि यह सची में अच्छी है या फिर अजीब नहीं यार यह थोड़ी ना मैट लुक दे रही है जैसे यहां पर पहले इस से कर देता हूं इसी को पूरे में कर देते थोड़ी यह लग रही है मिरको लेट्स को तो बातरूम की टाइल से यहां पर कंप्लीट हो चुकी है और अभी थोड़ा सा अपना बातरूम है यह लग्शुरी बनने वाला है तो इसको भी गेट गेट देखो भाई कितना पुरा यहां से तूसरी और बढ़िया विंडो लगाऊंगा तो सारी के सारी विंडो डॉर्स भी मैंने यहां से निकाल दी है अब अपने हिसाब से नए दोर खरीद के लाऊंगा वह लगाऊंगा बट उससे पहले स्टेर्ट करते हैं इस वाले फ्लोर की हो गई है अब हम लोग च यहां तक यह भी हो गया और टाइल्स तो यहां पे भी काफी अजीब सी लगी है इसे ठीक करता हूं मैं अभी और राइट गाइस तो सारे के सारे रूम एकदम प्रॉपर हो चुके हैं और अभी मुझे कुछ नए डोर खरीद लेने चाहिए फटा फट से बट डोर खरीदन और यह विंडो कैसे रहेगे इसको भी विचो पहले डोर लगाते फिर उसके बाद विंडो लगाएंगे और वैसे जो नाइन डोर टोटल मैंने काउंट करें उसमें से एक डोर मेन होने वाला तो वो थोड़ा डिफरेंट होगा तो मुझे यह एक वाइट वाला और यही द घर लेगा ना वाई उसके मज़े आने वाले हैं क्योंकि पहले से डेकोरेट होकर मिल रहा है उसे क्रिस्मस के लिए तो यह डोर होगा है यहां पर लगा देते हैं और अभी मैं देखता हूं कि आखिरकार यह जो घर है यह कैसा लग रहा है बाहर से कोई आएगा तो यह कर देता हूं वाइट यह तो ऐसा करें इसको वुड में करते हैं इसको ब्लाक यह वाला ज्यादा प्यार है मैं इसके हैंडल का भी कलर चेंज कर सकता हूं गोल्डन ब्लाक या फिर थोड़ा सा ग्रे में फुल एकदम तगड़ी कस्टमाइजेशन हो रही है बाइन आउ तो काफी अंधेरा हो गया सही में डण भाई सारा काम हो चुका है अब एक बारी में लाइट ओन करूं क्या पता नहीं यार कोई लाइट होगी तो नहों गी ना यहां पर कुछ है नहीं चलो यार आज के लिए मैंने बहुत काम कर लिया है फिलाला भी मुझे अपनी घर के सब कुछ खतम करके जाना है और यह देखो जो डोर हमने लास्टे लगा है कि कितने ज्यादा प्यार है लग रहे है यहां पर फुल वाई वारी है तगडी तो फटाफट से धेर सारी विंडो भी पर्चेस कर लेते हैं ब्लैक डोर लगा है तो कुछ इसी टाइप की विंडो इस वोल को फुल पड़ना पड़ेगा ठीक है अभी मैं यह पर विंडो लगा सकता हूं यहां पर तुम्हारे भाई ने विंडो लगा दिया है बड़ यह विंडो बहुत जादा बढ़ी हो रही है यार इस थाइप की विंडो पता नहीं अच्छी लगई घी अंहीं लगई और यहां पर लगा देता हूं ठीक है यार अच्छी लग रहे है जब बहुत सारी लग जाएगी पींट पगेरा हो जाएगा ना तो यह बहुत प्यारे लगेगी सेम्ट उसे मुझे इस साइट पर भी लगानी है बाए करके इधर करी प्लेस और यह तोर गया और यहां पर लगाने वाला हूं मैं यहां पर कि यहां पर वैसे बातरूम में थोड़ी विंटो लगाई जाते यान लगाएंगे यह विंडो भी काफी अच्छी है इसको कहीं पर लगा के देखते हैं डॉक कलर में चलता हूं इसको कहां लगेगी यह यहां पर रेडियेटर आना है तो अच्छी लगने वाले है इसको बड़ी बड़ी विंटो लगा देंगे बड़ी बड़ी विंडो यह वाला रूम अलड़ी काफी जदा ठीक है और से भी वैसे स्टोर्रूम बनाने वाले है घर में रिक्ते रूम इनफ है लेट्सको अब हो चुका है भी फड़ा फट से मु सिर्फ वालपेपर दिखाओ यहां पर हां तो नीचे से देखते हैं वात है हम लोग केट्स वालपेपर माउंटेंस हां बाई कुछ ऐसी टाइप का गेमिंग रूम बना देंगा पूरा गेमिंग हाउस बनेगा पूरा पूरा गर तो थोड़े गेमिंग फील में जाते है ल अब चलते हैं टाइनिंग पैनल में और यहां से मैं इसको उठाके यहां पर लगा देता हूं देखते हैं आखिरे कैसा लगने वाला है एक दो तीन चार पांच छे यह वाई रिपीटिड नहों बस तो यह बहुत प्यारा रहेगा या मस्ट फील आ रही है इसके बीच में यहां भी यहां भी यहां भी और यह बिल्कुल मैच होता जा रहा है सारा लेट्स को पुरी की पुरी वाल तुमारे वाई ने एकदब मस्तसी बना दिया यह वाली तो यार ओ भाई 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 काफी जादा बढ़िया लग रही है यह वाली वाल मतलब बाहर ग्रीन दिख यहां जुआं टॉड़ा बहुल पने वह है नाइस थोड़ा बहुत और बचाए तो क्यूँना इसके बगल वाली वाल पे विकर दिया जाए तो एकदब मैचिंग मैचिंग सा हो जाएगा यहां से भी चार में वाल बचšो यहां तक कर देते हैं हा Tech लग अब भाई पर है यहां से यहीरी paint bucket इसको और इसको रखवा देता है यहां पर अब फड़ा फड़ावट से यह से हम लोग निकाल देंए पेंट इसमें से निकालता हूँ वाल एक पर शुल तरह तो इस वाली ओहला पर पींट कर देता हूँ भर्ट ञाव the किट्स स्काई वोल पेपर है इसमें दो कैटिगरी है एक शायद गर्ल के लिए एक बॉय के लिए यह वाला लेते हैं यार पहले ना मुझे ऊपर चलना चाहिए ऊपर आले रूम से थोड़ा सीख के आएंगे किस टाइप का रूम अच्छा लगता किस टाइप का नहीं लगता एक जामपल अभी मुझे यह वाला रूम अपने लिए बनाना है कि यहां पर अपना बैड़्रूम वगएरा हो जाएगा यह तो यहां पर चार वोल पेपर मैंने खरीद लिए अब चलके इन सबी वोल पेपर को नहीं यह यह लगाता हूं एपना बैड रूम मैं इसलिए मै यह वाला रूम वान टू थी तो चलो फाइनली यह वाला जो रूम है पूरा पूरा थोड़ा से रहा गया था इसको भी कर देते हैं कित्ती दे लग रही है और वाई मैं इस तरफ में भी लगा सकता हूं विंडो को भी कवर किया सकता है दोनों साइड से देखो अगर हलका रीदने का काम सबसे एंड में करेंगे फिलाला भी जितना के काम क्यूंकि जरूती वह सब हो चुका है उपर का एक रूम हो गया है इस वाले का गेट बंद कर देते हैं अब चलते हैं दूसरे रूम में यह वाला भी कंप्लीट करना है अंदर एक स्टोर रूम में यह भी कं कंप्लीट हो जाएगा रूम के साथ साथ मुझे और भी कंप्लीट करना होगा वैसे ज्यादा बढ़ा नहीं है तो सबसे पहले कंप्लीट करते हैं तो यहां पर नीचे स्कार्टिंग की मुझे कमी लग रही है और पेंट तो सीदी सी बाता करना ही है तो मैं एक बार ही चेक यहां पर इसको मैं रखवा जेता हूँ खरीद के एक दो तीन चार भाई जगा ही नहीं हो रही है विल्कुल पूरे घर में लगाना है तो यार ज्यादा खरीद लेना चाहिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है शायद इतना बहुत होगा कम पड़ेगा और ले ले लेंगे क्लाला भी से लगाना स्टार्ट करते हैं ऐसे लास नहीं में यहां कराप ही थी आप ग्लिच ता ज्योंयँ ठीक हो चुका है मुझेख क्या करना है अब मुझेख सबसे बहले तो यह पर यह जो पैर्दल्स है मैं इसे थोड़ा सब्सार्णीक हरा देक अनौप हरी लाउग क पहार वाली साइट पे यह फ्लॉक वाल पेपर कर देता हूं इसमें अगर कुछ अच्छा डिजाइन हो तो चलेगा बाकी यही ठीक है यार कर दो कुछ बुरा नहीं लग रहा है यार मैं को यह सची में ठीक है और इस बारी ज्यादा खरीने से पहले ना मैं थोड़ा सा लगा नाइस कुछ अलग सी फील आ रही है बट काफी ज्यादा डार्क हो जाएगा यार अगर इसे मैंने पूरे घर में लगा दिया ना क्योंकि यह भी बेकार है मुझे ना कोई रॉयल वाल पेपर ढूड़ना होगा सिंपल सा और काफी ज्यादा बढ़िया लगे बट यहां पर ज्यादा ही चमक रहा था वो थोड़ा ओवर हो जाता और मैं इस बार ही 100% शोर हूँ इसमें हमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली यह की बार में पसंदा है लेट्स को अभी इसे फटाफट से यहां पर लगाना शुरू करते हैं और मैंने कहा तान यह काफी सही लगेगा लिविंग एरिया के लिए यह वाला वॉल पेपर मेरे सबसे बहुत बढ़िया रहेगा एक यह भी ऑप्शन है यह भी ऑप्शन है एक लाइट में चलते हैं थोड़ा सा इन दोनों के बीच में थोड़ा बहुत कन्फ्यूज हूं यह थोड़ा नया लग रहा है इसको लगा अपना यह घर थोड़ा बहुत रंग भी रंगा बन रहा है पता नहीं फाइनल आउट पुट कैसा आएगा ओके गाइस डान तो मैंने वाली वाल पुरी कंप्रीट कर दिया साइट से करना बागी रहा था यहां पर मैंने कर दिया इस पर भी कर देते हैं बिल्कुल फिनिश अब सामने वाली वोल पे रेड कर देते हैं सेम इसी में एक रेड भी था शालो बाई ग्राउंड फ्लोर हो गया है अब एक काम करते हैं फड़ावर से अंदर वाला बात्रूम कंप्लीट करते हैं यांकि टाइल्स नीचे कि मैंने कर दीथी चेंच उपर वाली टाइल्स गं क्या पता सही में अच्छा ही लगे यार यह अलगी है कुछ लेट्स को अभी मुझे इस टाइल को उसी तरीके से लगाना होगा जैसे मैंने पहले लगाए थे तो फड़ा फट से भी यह वाली टाइल्स में आपर लगाना स्टार्ट करते हैं पता निया कैसा लगी ओ नाइस यह देखो अच्छी लग रही यार यह मैंने लगाया इस पर पेंट एक यहां पर लगाता हूं फिर यहां पर लगाता हूं और यह प्यारी लगेगी यह देखो आ तो कर देखा जाए तो बुरी नहीं लग रही है कुछ नई यूनीक सी चीज आ रही है क्या पता इसी थीम क देखने के बाद को हमारा गर बहुत महेंगा खरीद ले चालो भाई नुकसान एक और छेल ले थे ऑल राइट तो बातरूम हो चुका है बट अनसली बता रहा हूं जब तक यह चीज एक वॉल पे थी तो अच्छी लग रहे थे बट भी पूरे में हो गया थोड़ा मतलब एक इसा और अंदर असा लग रहा बस ऐसा चक्कार आ जाएंगे बड़ा अजीब सा और बुरा नहीं लग रहा सही बताऊं तो खेटीक है यह सब हो गया यह वाली वॉल भी चेंज करने है ग्राउंड फ्लूर समें लो अल्मूस पूरा कंप्लीट हो गया बस यह वाला रूम र लग रहा होगा बड़ोना इसलिए बदाऊं तो यहां पर भी लाइट सी नहीं लगी है इसलिए डार्क लग रहा है मेरे सबसे जब लाइट लग जाएगी न तो यह बहुत ही ज्यादा प्यारा लगने वाला पूरा घर ग्राउंड फ्लूर एकदा मस्ट कंप्लीट हो चु इसलिए रूमें तो मैं फुल पेंट ही करने वाला हूँ यह निकाला पेंट अग्ताम भर गे और यह यहां पर करना शुरू कर दिया अच्छे से पेंट होता है चले जाएगा यहां पर एक ही बार में इत्ती सारी पेंट वाल पेंट कर दी मैंने पर कुछ कुछ साई से नह इतना भी ज़्यादा अच्छा निया बिर्को यह यह चाल लग रहा है फिलाल इस वाले रूम में यहलो पेंट नहीं ब्लू पेंट करने वाला हूँ तो खरीद लेते हैं एस बार में थोड़ी बड़ी बकिट नहीं खरीद हो यहां पर फेंट बच गया पेंट पेंट तो यह अंदर वाले फ्लोर मतलब हम यहां से निकाला भूपेंट उ अभी चिप रही है करना स्तार्ट करना यहां सही बहुत प्यारा लगी यह रोम यहां पुरा कर आगे तक प्राइभ कर तक कर दे जोंगर यह मुட्स को तो चलो भी यहां पर gate मैंने purchase कर लिया और इसे यहां पर लगा देते हैं अब काफी ज़्यादा साही लग रहा है पूरा का पूरा रूम यह भी हो गया यह वाला रूम भी हो गया सब एकदम हो क्या है यहां से नीचे चलते हैं यह बातरूम कोन करेगा भाई इसको यहां से पूरा लेकर यहां तक लगाते हैं और देखते हैं यार कितना अच्छा लग रहा है वैट यह बहुत बड़े बातरूम वाली लग गई रुको यहां पर यह एक छोटे साइस के भी है शायद यह वाली बनी होगी इस बातरूम के लिए क्योंकि भाई वो तो हाँ यह ज़्यादा अच्छी लग रहे है यार उससे ठीक है अब वाल्स के लिए देखना है नाइस नाइस ज़्यादा देखने के जरूत नहीं है मुझे अब इसे लगाने स्टार्ट करते हैं लेट्स को यह उठाई और इससे पहले यहां पर लगा के देखता हूं अखिर कैसी फुल ओक्या बाई यह वाला बातरूम भी कर दिया है कंप्लीट और सची बताओं तो सेम तो सेम वही वाला जैसे हमने वाला बातरूम कंप्लीट कर फिर पूरा अच्छा नहीं लग रहा था सेम ऐसी है वाला फिर भी थोड़ा वह ठीक लग रहा है मिलको ऐसा लग रहा है जैसे भी आपर चीजे मिस है इसलिए थोड़ा वह अजीप सी फील आ रही है बट या पूरा घर हमने कंप्लीट कर दिया और पहले कैसा था और अब प्यारा हो चुका है यह वाली वाले क्लास रहेगी थी इसे भी कर देता हूं चेंज एक यह लास्ट ऑप्शन है इस वाली वाल के लिए लगा लोगों करते हैं मुझे नहीं लगता यह इससे भी ज्यादा प्यारी लग सकती है अभी तो यार सची में फुल गेमिंग तो फाइनली पूरा हाउस कंप्लीट हो चुका है उपर से लेकर नीचे तक अब बस मुझे यहां पर थोड़ा वह समान लाके रखना है एक्जामपल मुझे यहां पर रेडियेटर्स इंस्टोल करने हैं यहां पर मुझे ट्वालेट सीट लगानी है और भी काफी सारे लगान तो मुझे यहां पर एसी का यह लगवा देना चाहिए सबसे पहले यहां पर जिस पर एसी हैंग होता है तो यह एक है जो कि मुझे यहां लगवाना चाहिए फ्रेंट में एक एसी रहेगा तो काफी बढ़िया लगेगा अब बस मुझे एसी खरीदना है और यहां पर यहां आपर वाला टाइट और इसके साथ AC को बस मुझ leader यहां पर लगाना है, बट Wire जोड़नी पड़ेगी मुझ्य सबसे पहले यह वाले सारे Screw टाइट करके पहले यह वाली Wire, फिर पीछे वाली Wire फिर भी यह prince, red फिर फिर यह green यह वाली green और यहाँ पर बीचे की white और यह वाली भी white हम लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं इस घर में तो इतने ही पैसे भी हमें चाहिए वाई तो सारे के सारे screw भी मैंने tight कर दिया है अब बस मुझे यह सारी piping करनी है इसको जोड़ा इसको जोड़ा और यह वालट करा tight इसको भी जोड़के इसे भी कर दिया अब इस पैनल को कर दिया क्लोज और फाइनली एर कंडिशनर हमने आपर इंस्टॉल कर दिया है भाई साप किता वड़िया लग रहा है वैसे मैंने सोचा नहीं कि टीवी भी तो यहीं पर आना चाहिए ना सोफा सामने लगाते है तीवी इदर लगाते हो और आम बैटके दे अब यहां पर हमने एक रडियाटर कर दिया है अब इस-कामी कि दिख रहे है थोड़ी सॉड़ी और गिला भी मुझे यहां पर पूल मिला इसको लिए के चलते हैं। बहुत प्यार लगे इसका अंदरवाला एरिया ब्लू कर देता हम बूप इस ताईप का और इसको भी ब् मुझे दिखने के आखिर कारी ये फूल मैं open में लगाओ मैं इसे लगा सकता हूँ नाइस अभी तो घर की कोस्ट भाई बहुत जादा बड़ने वाली है इसको रोटेट करता हूँ थोड़ा सा कुछ इस टाइप से पूल को मैं आपर लगाऊंगा वीट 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 थोड़ा पानी नहीं है इटू प्लेस पूल अच्छा भी प्लेस भाई मुझे आप खुदाई भी करनी पड़ी कि इसके लिए ठीक है कोई बात नहीं पूरी सफाई कर दी जाएक अच्छे से और पूल लेकिन बनना चाहिए इतना कुछ कर दिया है मैं वारी ट्राय करता हूं कि आख 250 अभी भी हम लोग प्रॉफिट में नहीं आए है 250 251 नहीं यार मैं कोई लगता है घर इता जादा महेंगा बिकने वाला है यह आया फैमिली जॉंसन यह घर 256 का ले रही है और डॉलन ट्रस्क नाम का एक बंद है जो कि हमसे यह घर 256,000 डॉलर में लेने के लिए रेडी है बट हमने एक खरीदा था 253 का यानि गारी 223,000 डॉलर का प्रॉफिट बस और यह कह रहा कि इसे एक बेडरूम चाहिए और जो कि हमारे घर में नहीं है रेफ्यूस मैं इस घर को और अच्छे से बना तो पहले इसको बाहर से जादा जादा गंदा नहीं है बड़ मैं अच् तक घरेख कर मदने कि आदकी आफिया olur यहां थो में यहां से नीच यहां से गया ईबाई लिए पांच यहां से करते हैं यह वेड़ा पेंटने से वह स्वस्यात है जबीधे होगा है भाजय कॉस्वें pane अभी ठीक है अब चलते हैं सीधा उपर इसको लेके औरना बार बारी पेंट लेने के लिए मुझे नीचे उतर के आना पड़ेगा यार यह रखी यहां पर यह निकाला पेंट और अभी करना है स्टार्ट करते हैं शलो बाई यह वाली वह तो तुम्हारे ने कंप्लीट कर दी अब चलते हैं फ्रेंट साइट का काम करने के लिए तो यहां पर इधर लगानी हो कि मुझे स्काप फोल्डिंग पेंट बगी उड़ाते हैं उपड़ चलते हैं यह बात इसको रखा यहां पर और फ्रेंट साइट का भी पेंट करके सारा काम खतम करते हैं वाई वैसे मैं कह आना है मुझे यहां पर इसके भी बहुत सारे different colors हैं इसको dark color का ले लेते हैं बहुत प्यारा लगेगा अब मुझे इसे लगाना है यहां पर इन में से कहीं पर लग जाए अच्छा इसका पैनल इधर install हो रहा है यह देखो तो यह यहीं पर लगने वाला है अब बस मुझे इसे पूरा यहां पर assemble करना है कुछ इस तरीके से इसके screw को tight करके एक pipe tight होगी दूसरी pipe tight होगी पानी आना शुरू अब यह लगाया and second वाला है इसको जोड़ने का काम और इसको भी जोड़ने का काम अब इसको भी tight करना है और इसको भी tight करना है फिर इसे उपर से tight करना है let's go यहां अच्छा इसका पानी निकलने का भी तो आखिर इसमें कुछ लगाई का है किया अब यहां पर start करते है मुझे यह तो हो गया बातिंग एरिया एक toilet seat लगानी है तो यह वाली toilet seat अगर मैं purchase करूं तो क्या यह यहां पर लग जाएगी या फिसके लिए कुछ अलगी installation लगानी पड़ती है नहीं सबसे पहले मुझे toilet का और यह हो गया अब बचा है बाथिंग एरिया तो मुझे देखना है बास्ता प्लंबिंग सिस्टम बट नहीं बाथ टब नहीं यार कि लगा दू बाथ टब अगर जादा जगा ना घेरे तो लग जाएगा यार बहुत प्यारा लगेगा ज़रूरी थोड़ी थोड़ी है कि तो दिखा रहा था लग जाएगा बटा भी लगी नहीं पा रहा है तो अब एक शावर एरिया के लिए मैं यह पर्चेस कर लेता हूँ इसको भी अगर इस कॉर्णर में स्पेत हो तो हम लगा सकते हैं बट इसकी भी नल इंस्टॉलेशन करनी होगी यार बाथ टम नहीं लग यह लग गए ग्लास काफी जदा बढ़िया लग रहा है एकदम कम एरिया में बहुत अच्छा बाथिंग एरिया बन चुका है लेट्स को बातरूम हो गया है अब बस मुझे यहां पर लिविंग एरिया काम करना है लाइट्स लगा देते हैं सबसे बहले लाइट्स बहुत जरूरी है और मैं चाहूं तो यहां पर बहुत प्यारे प्यारे फैन्स और लाइट्स लगा सकता हूं यह एक अच्छा सा फैन है जो कि ऊपर बहुत अच्छा लगेगा लेट्स को बट लीविंग एरिया में सबसे जादा इंपोर्टेंट होता है एक सोफा तो यह वाला सो मतलब अजीब सी फील दे रहा है इसे मेरे साब से नहीं सी कोने लगा देना चाहिए टीवी बीच में एक टेबल रखूंगा उसके उपर रख दूगा तो जादा अच्छा लगेगा बहुत अलग अलग टाइप के टेबल है यहां पर बट मुझे में लीग टीवी रखने के यहां के लिए था यार जैसा टेवल मुझे चाहिए ना इसमें है निए कि यह वाला मुझे थोड़ा सा मिला है ओ ओ ओ मस्ता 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 यही तो चाहिए था लेट्सको इसको घुमाओ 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 अभी एकदम परफेक्ट है सामने रख जिया मैंने से अब पर लाके रखना है टीवी टीवी दिखा दो वाई कोई बड़ी ऐसा वाल माउंटीड भी और इसे रखा भी जा सकता है और अभी मुझे से घुमा के यहां पर रख देना और यह तो उल्टाई साइड है वेट यह है फ्रंट साइड तो यह रख देता हूं मैं सेंटर होना यार बेट यहां तमीज में रखेंगे एक ही बार में रख देंगे एट्सको मस्त हो चुका है अब बस किसी का हाथ लगा ना मतलब देखके डर लग रहा है शलो टीवी तो मस्त जगा रख जैसे ओन भी कर देते हैं बाई काफी कुछ मस्त सी फील आएगे जब आम लोग यह यह बाला प्यारा लग रहा है इसको लगाते है रोटेट और भाई एक सची होता हुआ कि रूम के साफ से ना बहुत ज़्यादा बड़ा वैड लग गया ठीक है ठीक है कोई दिक्के नी चलेगा हमें कौन साइस पर होना बाई वह आकर बच्चों का रूम है वो उस पर बहुत जाएगा विग जाएगा 288 और 291 प्लीज थी टैच हो जाओ मेरा बहुत प्रॉफित हो जाएगा प्लीज 2.92 मैक्स हमें 292 मिलने 253 का लिया ताया यहनी 40,000 का प्रॉफित हो रहा है बट मैं इसमें और काम करने वाला हूं रिफ्यूस कर देता हूं बाई मैं सारे के घर को खरीदेगा यह वाला पैनल की चीज का है रडियेटर का था गया ऊपर में एक महंगा वाला टॉलेट लगाने वाला हूं तो उसके लिए मुझे पहले एक प्लमिंग सिस्टम खरीदना पड़ेगा उसका और इसको एक तुम सेंटर में लगाएंगे यह वाला यहां पर डेकुरेशन के लिए किये लगा देता हूं क्या पता इससे इंप्रेस हो जाएं वो बस यार बहुत है भी चलके दुबार से ट्राय करते हैं कि आखिरकारी घर में कितने का बेच सकता हूं लेट्स को पुट अनॉफरी इस बार ही 293 डॉलर का आ गया यानि हम अब बिक फैमिली नेट्स टू और मोर बात्रूम एट लिस्ट टू पाई मैंने बना तो यार दो यार काफी सरी डील्स तो आई है बट सबके कुछ ना कुछ ऑफर है यह में 3,08,000 डॉलर से बड़ी फैमिली लेकर यहां पर आनी है तो घर में बेट्रूम जाता होने बात् अब ही बतना मैं कैसा रहा हूं कि मुझे इस पूरे के पूरे घर को पूरा अच्छे से बनाना चाहिए क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मैं इसे वन मिलियन डॉलर सक्का बेच सकता हूं तो आप लोग मुझे नीचे कॉमेंट्स में जाके जरू बताओ कि मुझे क्या-क्या और करना चाहिए जिससे इसके रेट बढ़ जाए शायद यह जो मैंने बार का पेंट कर रहा है ना इसकी जगा मुझे वड़न पैलन लगाने चाहिए और हर एक रूम को पूरा भर देना चाहिए फ्लोर पे कारपिट हो वाल पे पेंटिंग हो सब कुछ फिर इस घर को बाकि आज के सुली वीडियो में इतना ही आई होप आपको यह वाली वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अच्छी लगे तो यह जाके लाइक करना और चैनल पर इस जान को सब्सक्राइब करना मिलते हैं गाइस नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड बाइव